आपको तो बहुत पहले मुख्य मंत्री के पत से छोड़ देना चीए था और अब बचा क्या है अब इनके जो सीम पत का छोड़ने का है ये केवल एक नाटक है वैसी हालत में उनका मुख्य मंत्री बने रहला मेरा शाले उचीद भी नहीं था जब कोट का फैसला आ गया कि आप आप जा नहीं सकते सेकेटर नहीं जा सकते आप फाइल साइन नहीं कर सकते तो आपका अचित्ते क्या है मुख्य पंत्री पर बने रहने का कोट केजरिवाल को तो कोट ने चीफ मिनिस्टर पस से 足ा दिया था तो ये एक एक निया ड्रामा है दिखावा है कोट तो हमें सिरफ बेल दे सकती थी और कोट ने वो बेल दी और इसके लिए कोट का बहुत शुक्रिया पर अब अर्विंद केजरी वाल जी ने आज इमानदारी का एक नया किर्थी मन स्तापित किया है और उन्होंने कहा है कि वो कुर्सी पर तभी बेठेंगे जब दिल्ली की जनता उनको दुबारा चुटके भेजेगी मैं इन आरोपों से काफी दुखी हूँ मुझे बेमान कहा गया मुझे चोर कहा गया मैं अपनी जनता की अदालत में जाऊंगा और यह कहूंगा कि अगर मैं इमानदार हूं तो आप मुझे वोट दीजिए और मुझे इस कुर्सी पर बिठाइए और अगर मेरे को आप वोट नहीं देंगे तो मैं इस कुरसी पर नहीं बैटेंगे इसमें CM ना CM बनने का कोई मतलब ही नहीं हम लोग तो बहुत पहले से कहरे थे किसे CM पत से छोड़ देना चाहिए जब आपको जेल हो गई थी भले किसी कारण से हुई आपको तो बहुत पहले मुख्यमंत्री के पत से छोड़ देना चाहिए था और अब बचा क्या है अब इनके जो CM पत का छोड़ने का है ये केवल एक नाटक है दिखें ये दुनिया के तिहास में शायत पहली बार हुआ है कि कोई चुना हुआ व्यक्ति जो जेल जाता है हैं बेल पे तो उन पर तो कभी कोई शर्ते नहीं लगाई गई केवल इन पर क्यों शर्त लगाई गई और इसलिए शर्त लगाई गई है क्योंकि देखें बेल देना सही है हम उसका भी समर्थन करते हैं और सुप्रीम कोट को भी डर है कि ये आदमी जाकर जो जो सबूत है उसके खिलाब उसको मिता देगा ये डराएगा धमकाएगा जब मुख्यमंत्री जैसे व्यक्ति को कहा दाता है कि खबरदार तुम किसी गवाह के साथ मिले भी तो इसका मतलब है इसको एक आम क्रिमिनल की तरह एक तरीके से सुप्रीम को ट्रीट कर रहा है इसके बाद कोई कि नयतिकता नहीं बज जाती है केजरी वालके लेकिन केजरीवालों नयतिकता में मुझे नहीं लगता है किसी तरीके आसपास का कोई संवंद है हमको लगता है कि लिवाल जी के सामने कोई दूसरा विकल भी नहीं था तो कि जिस तरह से सुप्रीम कोट का फैसला है एक तरफ तो उनको जबानत दी गई दूसरी तरफ यह कहा गया कि आप दफ्तर नहीं जा सकते सेगेटरियेट नहीं जा सकते फाइलों पर दसकत नहीं कर सकते तो एक तरह से मुकमलती का जो कार्ज है उससे उनको रोकने कभी प्रयास किया गया या निर्देश दिया गया तो वैसी हालत में में उनका मुकमलती बले रहला मेरा खाले उचीद भी नहीं था अपको लगता है सियासी तो पर इस फैसले के बाद आमादी पार्टी को फाइदा मिलेगा विदानसबा के चुनाओं में अभी नहीं कहा सकता देखिए पहले भी जब लोकसभा के वक्त में उनको जमानत मिली थी तो एक जनरल भावना यह थी कि उसका संपैथी उनको मिलेगी और यहां से गड़बंदर के उबिदवार जीतेंगे लेकिन उसका कोई फास फाइदा दिखाए नहीं पड़ा तो आज क्यों नहीं कि जो ड्रामा है कि हम जंता से पूचेंगे सवाल आज ही है कि दिल्ली क कि जंता हिंदुस्तान की सवाल पूच रही है कि आप जब कोट का फैसला आ गया कि आप आनि आप जानी सकते सेकेट्रेड नहीं जा सकते आप फाइल साइन कर सकते तो आपका ऑचित्त्य क्या है मुख्ये मंत्री पर पर बने रहने का आपने जेल में ते तब आपने रिजा आप एक्विटिट नहीं हुएं आप एक सजा याफता आप एक ट्राइल मुख्य मंत्री हैं इसलिए मेरा मानना यह है कि अगर ड्रामा जो करना था जो आप ड्रामा कर रहे हैं कि मैं रिजाइन 24 गंटे के बाद जंता से पूछके करूंगा आपका सीरियस थे आप दिली के जंता की आवाज सुन रहे थे तो दिली की जंता साफ कह रही है कि आप को डिजाइन करना चाहिए ता बहुत पहले आज डिजाइन क्यों नहीं कर रहा है तवाल यह उन्टिर ने उसाए पाँ की चाहूंगा के साथ ही डिली का चुना हो शे मेने से आज जो जेल में थे तब उनको दिली के कामों की याद नहीं है। दिल्ली का काम ठब है दिल्ली में जो विकास है वो हो नहीं रहा है कोई बैठक नहीं हो रही है कुछ नहीं हो रहा है उसके बाद आपने रिजाइन नहीं किया है आज चुकी सुप्रीम कोड का वर्डिक्ट आ गया है कि आप कोई भी बैठक नहीं कर सकते हो तो आपका मुख् मंत्री पर बने रहने का कोई और चते नहीं है इसलिए जो ड्रामा है कि मैं लोगों से पूछूंगा चुनाव जल्दी हो जाए भारतिय जनता पार्टी चुनावों के लिए तयार है इलक्षिन्कमिशन को फैसला करना है कि कब चुनाव होंगे आज होते हैं अपने टाम पर होते हैं जब भी चुनाव होंगे बारती जनता पार्टी चुनाव के लिए पिल्कुत रहें तैयार है और हमें पूरा यकीन है कि 25 साल का जो एक बनवास था दिल्ली की जनता ने जो एक है कि तीसरी बार एक बार फिर हम मुखे मंत्री बारती जनता बार्टी का देखेंगे उने कहा कि जहां जहां भी बीजेपी हारती है वो सभी मुखमंत्रीयों को परिशान करती है उसके उपर कुछे केस डालती है जेल में डालते हैं वो जांबल दिया मंताब एनेट्जी का हिमन सुरेल का अपना देखेंगे यह सिर्फ ड्रामा है और कुछ नहीं है लोकतंतर खत दिल्ली का विकास कारे ठप है आपके जेल में होने की वज़े से और आप बेल पर बहार आए हैं और कोट ने सक टिपनी करी है और सक फैसला दिया है कि आप कोई फाइल साइन नहीं कर सकते हो आप सेकेटरेट नहीं जा सकते हो इसलिए इस सक कुछ जो है एक ड्रामा है और क चलिए देर आए लेकिन संभिधान के रस्ते पे आए होना तो यह चाहिए था कि जिस दिन आप जेल जा रहे थे इस देश के इतिहास में जब भी चीफ मिनिस्टर जेल जाने की नौबत में आया है तो उसने इस्तिफा दिया है ताकि प्रदेश चलता रहे अर्विंद केज नहीं न जाए अनुतराइस कलोनियों के लोग सिसक सिसक के रोए कुछ फरक नहीं पड़ता दिली में गड़े गड़े हो जाए अर्विंद केजरिवाल को ऐसा लगता था वो चुने नहीं गए हैं जैसे लगता वो राज गड़ी पर बैठे हैं तो यह सारे चीजों का आज पटा छेफ हुआ है चलो दो दिन बाद इस्तिफा होगा लेकिन यह संभिधान की बहुत बड़ी जीत हुई है संभिधान यही कहता था था ना कि आप इस्तिफा देना पड़ेगा और इतने सारे बहस इतने सारे जिरह के बाद भी कोट ने बेल देने के पहले उनको चीफ कि फशी के पर से हटा दिया आप फाईल नहीं साइन कर सकते है आप फॉफिस नहीं सा कुटा दिया गया हम बेजत करके अध inici 1997 कि किया अभ जब आपने गोशना कर दिया है एक विक्तिम काड़ खेलने के तो वह उत्माहिर है न अर्विन केजरिवाल जी तो वह दिखाएंगे कि दुकु दुकु मैंने इस्तिफा दिया इस्तिफा नहीं दिया उन्होंने और वो गोट के द्वारा सस्पेंड किये जा चुके हैं अब जब इस्तिफा भी दे रहे हैं तो दो दिन का टाइम ले रहे हैं अब इस दो दिन में क्या क्या होगा कोई विव्यक्ति सोच सकता है उनको अपने उत्रादिकारी खोजने हैं लोगों पर विश्वास नहीं है अपने विदायकों पर विश्वास नहीं है वहरहाल जो भी होगा देखना इंट्रेस्टिंग होगा लेकिन एक ची जंत में बोलूँगा उन्होंने एक बात कही कि मैं जाओंगा गलियों में बड़ा खुश हुआ आईए गलियों में चलिएगा तो बेहने आपसे पूछेंगी माताएं पूछेंगी कि तुम ही हो जिसने हमारे बच्चो जैसे दिली के जनता पूछ पाएगी कि आज दिली के हर सड़क पर गड़्टे कुझें हैं यह सबाव पूछ पा कि ये सवाल पूछ पाएगे दिली की जनता कि आज टूटी संख क्यों है और दिली के सवालों का अर्विछ जिरिवाल जी को जबाब देना पुरूएं atmospheric किया वो उनके उपर ऐसे जूटे आरोप लगाए भाजपा ने तो उनको कितनी तकलीफ होगी अब वो ये मामला कोट में तो बहुत लंबा समय चलेगा कोट तो हमें सिरफ बेल दे सकती थी और कोट ने वो बेल दी और इसके लिए कोट का बहुत शुक्रिया पर अब अर्वि भाजपा की बातों पर मत जाईए भाजपा पहले उन्होंने उनका तो मंचा ही यही थी कि किसी भी तरीके से अर्विंद केजरिवाल जी को रोका जाए उनके कामों को रोका जाए पर अर्विंद केजरिवाल जी खुद दिल्ली की गली-गली में घुपेंगे खुद जाए कि दिल्ली की जनता का कोई काम ना रुके जैसे पहले भी कभी नहीं रुका और अब भी कहीं न रुके तो ये उस वज़ा से उन्होंने इस्तिफा नहीं दिया काम करने में उनके कोई बाधा नहीं है कि दिल्ली में इतने विधायक है कि वो एक वागनार में बैठके जा सकते हैं ये मैंडेट है दिल्ली का दिल्ली की जनता अरविंद केजरिवाल जी के साथ है और उनको परिणाम देखने को मिल जाएगा अरविंद केजरिवाल जी ने अपनी स्पीच में बताया कि वो अभी विधायक मंडल के साथ बैठक होगी और उसमें जैसा निडने होगा वो आप सब के समग जो जो विधायक विधायकों की मीटिंग होगी उसके बाद जो भी निश्कर्ष होगा आपके सामने होगा मुख्य मंत्री जी ने खुद एलान किया कि वो दो दिन बाद इस्तिफा देंगे और उनकी विधायकों के साथ मीटिंग होगी उस मीटिंग से जो निश्कर्ष मिलेगा मंत्री मंडल के साथ बैठके जो निश्कर्ष मिलेगा वो आपके समक्ष होगा मुझे लगता है कि दिली, हिंदुस्तान या पूरे विश्व में इस तरीके का उधारन आपको नहीं मिलेगा कि एक मुख्य मंत्री अदालत से बेल पाने के बाद खुद ये फैसला करता है कि अदालत ने तो मुझे बेल दे दी मगर मेरी जनता जिस दिन मुझे अगनी पर अरोपों से काफी दुखी हूं मुझे बेमान कहा गया मुझे चोर कहा गया मैं अपनी जनता की अदालत में जाऊंगा और यह कहूंगा कि अगर मैं इमानदार हूं तो आप मुझे वोट दीजिए और मुझे इस कुरसी पर बिठाए और अगर मिर को आप वोट नहीं कुतर्क के अलावा भारती जनता पार्टी कुछ नहीं सीख सकती है क्या वो चुनाव अर्विंद केजरिवाल को मुख्य मंत्री बनाने का चुनाव था वो चुनाव देश में प्रधान मंत्री बनाने के लिए था और अर्विंद केजरिवाल प्रधान मंत्री के ना दावे सीटे देती है आठ सीटे देती है तो भारती जनता पार्टी को सच्चा ही मालूं